हर हर महादेव, ओम श्री विष्णवे नमः। पावन पवित्र चल रहा है महीना बैसाख का। गुरुजी द्वारा उपाय जो आप कभी भी किसी भी दिन कर सकते हैं, वही आप सभी को बतलाना समझाना चाहूँगी। यह उपाय आपकी विवाह, संतान, रोग, कर्ज, प्रतियोगी परीक्षा इत्यादि से भी आपको विजयी कराएँगे और आपकी जो लंबे समय से अटकी हुई बात है ना, वह पूर्ण होगी। यह बैसाख का महीना त्रिदेवों को समर्पित है, जिसमें ब्रह्मा जी महाराज, महादेव और श्री हरि विष्णु का यह महीना माना जाता है। आप बैसाख स्नान, ध्यान, पूजा या विशेष मंत्र जाप इत्यादि नहीं कर सकते हैं तो बैसाख महीने में किसी भी दिन इन शुभ उपायों को कर सकते हैं तो लाभ ही होता है। मेरे गुरुजी द्वारा बताए गए उपाय कोई भी खाली नहीं है, यह किसी का नुकसान नहीं करते, बल्कि यह अपने आप में परम सुखों की अनुभूति करते हैं। यह प्रभु को प्रसन्न करने के लिए माने जाते हैं। तो कैसे करना है, कब करना है, ध्यान से सुनिए। तो इस महीने अगर आप विवाह के लिए कहीं जाते हैं, प्रतियोगी परीक्षा के लिए जाते हैं या संतान के लिए टेस्ट कराने जाते हैं या किसी भी स्वरूप में आप घर से बाहर निकलते हैं ना, तो यह उपाय आपके लिए बहुत लाभदायक होगा। आप सभी को कुंदकेश्वर महादेव का नाम इस उपाय को करने के लिए लेना है। देखिए, हमारा घर से बाहर तो किसी न किसी स्वरूप में जाना ही होता है। ऐसी स्थिति में कुंदकेश्वर महादेव का नाम बहुत लाभदायक होता है उस कार्य में विजय प्राप्त करने के लिए। आप सभी को अपने घर के मटके के पास, ठीक है, मटके के पास भी रख सकते हैं। आप सभी जो है अपने घर के मंदिर में भी एक थोड़ा सा पानी अपने घर से भरकर रख लीजिए, कुंदकेश्वर महादेव का नाम लेकर, और एक रुपये का सिक्का जो है उसके अंदर डाल दीजिए, ठीक है जी। धन लक्ष्मी को कार्य करता है और यह हर कार्य में उन्नति दिलाता है। अब अपने नेत्रों से इसको जो है, जो कुंदकेश्वर महादेव का नाम लेकर आपने जल रखा है, अपने सभी इष्ट देवी देवता, अपने पितरों का नाम लेकर, कुंदकेश्वर महादेव का नाम लेकर अपने नेत्रों से लगाकर आप सभी चले जाएं कि हे महादेव, हे मेरे पितृ देवता, हे मेरे इष्ट देवता, हे महादेव, हे सभी देवी देवता, मेरे कार्य को पूर्ण करना। मैंने अपने जो है पूर्ण मन से यह उपाय किया है, मेरे बच्चे जा रहे हैं इस कार्य में, आ, उनको उन्नति मिले ऐसी प्रार्थना करते हुए आपको करना है। तो आप सभी को वह जल तो बाद में किसी भी पवित्र पेड़ के नीचे डाल देना है। जब आप इसको छू लेंगे, अपने नेत्रों से मस्तक पर लगा लेंगे और एक रुपये का सिक्का किसी मंदिर में दान दे आइए या कन्या इत्यादि को भी दान में दे सकते हैं। तो प्रथम दिन का उपाय आप सभी को जरूर से करना है किसी भी शुभ दिन में, ठीक है जी। बहुत सरल उपाय है कार्य की उन्नति के लिए। दूसरा, आप सभी को आवश्यक रूप से चावल का उपाय करना है और यह उपाय जो है चावल के साथ साथ एक एक रुपए के सिक्के का भी होगा। आप रुपया जो है ज़्यादा भी ले सकते हैं, कोई ऐसी बाध्यता नहीं है, इसमें कोई ऐसा नहीं है कि रुपये इतने ही लेने हैं, परंतु चावल जो है अक्षत स्वरूप में होने चाहिए। अक्षत आप जानते होंगे माता लक्ष्मी को आकर्षित करते हैं और साथ ही इस महीने जो है अन्न का दान करना महत्वपूर्ण माना जाता है, जल का दान करना महत्वपूर्ण माना जाता है, छाता, पंखे इत्यादि का दान किया जाता है, जो कि परम सुखों में जो है सहयोग करता है। तो आप सभी को जो है अपने घर के सभी सदस्यों से उनकी इच्छा शक्ति सामर्थ्य अनुसार भले ही एक एक रुपया हो, दस दस रुपये हो, इक्यावन रुपये हो, जितने भी हो उनसे ले लेने हैं। एक एक रुपया ले लीजिए और जो है एक छोटा सा रुमाल के स्वरूप में लाल कपड़ा ले लीजिए या रुमाल ले लीजिए, लाल रंग का ही होना चाहिए, इस बात का आप सभी ध्यान रखें। उस चावल जो है अक्षत रूप में जैसा मैंने बताया, आप सभी को उस लाल कपड़े में या लाल रुमाल में चावल बांध देने हैं एक मुट्ठी के करीब। ठीक है जी, इस महीने चावल के दान की बहुत महत्वता है, आप सभी जानते होंगे। तो आप सभी को उस छोटे से लाल टुकड़े में, लाल कपड़े में एक मुट्ठी चावल बांध देने हैं और सभी घर के सदस्यों का स्पर्श कराकर कुछ रुपए उसमें रख देने हैं। जैसे आप अपनी इच्छा शक्ति सामर्थ्य अनुसार घर के सभी सदस्य जो है उसमें जो है चावल के साथ कुछ रुपए रख दीजिएगा। रख दिए, अब उसे जो है आप पोटली स्वरूप में घर के सदस्यों का स्पर्श कराने के बाद, घर में घूम जाने के बाद किसी भी राधा कृष्णा मंदिर में, लक्ष्मी नारायण मंदिर में, गौरी और महादेव के मंदिर में, जो भी आपके पास जो है संयुक्त स्वरूप में गुरुजी कहते हैं, एकल नहीं हो, इस बात का ध्यान रखना है। जैसे आपने देखा होगा सिर्फ शिवलिंग ही विराजमान होता है, ऐसा ना हो, माता पार्वती उनके साथ हो, ऐसा मंदिर आपको चुनना है, या राधा कृष्णा जिस मंदिर में विराजमान हो ऐसा मंदिर चुनना है। श्री कृष्णा जो है माता लक श्री हरि विष्णु माता लक्ष्मी के साथ विराजमान हो, उस मंदिर को आपको चुनना है। आप जो है माता लक जो है श्री हरि विष्णु के स्वरूप के मंदिर में भी जा सकते हैं, महादेव के मंदिर में भी जा सकते हैं, इच्छा आपकी है। आप सभी ने जो पोटली के अंदर रुपए रख रखे हैं, सिक्के रख रखे हैं और साथ ही आप सभी ने विशेष तौर पर चावल ले रखे हैं, आपको Shree Shivay नमस्तुभ्यम कहकर और जो है माता लक्ष्मी का ध्यान करते हुए, श्रीहरि का स्मरण करते हुए, अपनी मनोकामना बोलते हुए कि यह बैसाख का महीना मेरे परिवार के सभी सदस्यों के लिए सफल हो, उनके हर कार्य बनने आरंभ हो जाए, ऐसी प्रार्थना करते हुए किसी भी दिन आप सभी को यह चावल से भरी हुई लाल पोटली, जिसमें आप सभी ने कुछ रुपए रख रखे हैं अपने जीवन में धन की वृद्धि के लिए, कार्य की उन्नति के लिए, मनचाहे विवाह के लिए, प्रतियोगी परीक्षा और हर कार्य की सिद्धि के लिए आप सभी को इसे लेकर जो है उस मंदिर में दान कर कर आ जाना है। आप देखेंगे कि आपके जीवन में स्वतः ही बदलाव हो रहे हैं और हर कार्य में उन्नति हो रही है। इस महीने किया गया कोई भी वस्तु का दान बहुत अधिक सुख प्रदान करने में सहायक होता है। तो आप सभी इस बैसाख महीने में किसी भी दिन इस उपाय को कर सकते हैं, निश्चित ही इससे आपको लाभ मिलने वाला है। तो हमने बात कर ली दो उपाय की, तो आप दोनों उपायों में से किसी एक उपाय को चुन लीजिएगा। तो हमने बात की इसके पश्चात जो है अन्य उपाय की, तो बढ़ते हैं। इससे पहले आप सभी से अनुरोध है कमेंट्स में हर हर महादेव या जय श्री हरि विष्णु जरूर से लिख दीजिएगा। इस महीने नाम मंत्रों की महत्वता बहुत अधिक कही गई है। तो दो उपाय हो गए, बढ़ते हैं तीसरे उपाय की तरफ। कोई भी प्रश्न हो सब्सक्राइबर आप जो है चैनल के लिए सब कुछ है तो कमेंट्स के माध्यम से पूछ लीजिएगा, आप सभी सवालों के जवाब प्राप्त करेंगे। तीसरा गुरुजी ने इस महीने करने के लिए कहा है कि आप सभी बेलपत्र जो कि शीतलता प्रदान करता है मेरे महादेव को, जल के कलश के अंदर डालकर ज़रूर से समर्पित करें। भले ही घर के मंदिर में करें या महादेव के मंदिर में, इच्छा आपकी है, परंतु जल कलश के अंदर जो इस महीने बेलपत्र डालकर शिव पर चढ़ा देता है, वह जीवन में सब कुछ प्राप्त कर लेता है। तो आपको इस तीसरे उपाय का नियम बांध लेना है इस महीने। साथ ही चौथे उपाय के स्वरूप में गुरुजी कहते हैं, आप सभी को बेलपत्र की जड़ को कोशिश करना है कि इस महीने सींचना है, अर्थात जल चढ़ाना है। इसके भी अद्भुत लाभ कहे गए हैं, तो इस कार्य को भी कर सकते हैं। साथ ही इस महीने आपको पूर्ण रूप से नियम बना लेना है, जब भी आपको याद आए, जब भी आप शिव पर जल चढ़ाए, आप अपने घर के मिट्टी के पात्र में, भले ही एक दीपक में ही मिट्टी भर लीजिए, जल भर लीजिए, माफ़ करें, या मिट्टी के जो है कोई भी कलश हो, कोई भी जो है कटोरा हो, उसमें जल भरना है और जल के लोटे में डाल देना है, या सीधे जो है मिट्टी का कलश अगर आपके पास है तो आप उसे शिवलिंग पर चढ़ा सकते हैं। यह इस महीने सबसे महापुण्य के रूप में जाना जाता है, क्योंकि गर्मी चरम सीमा पर है और मिट्टी के इस महीने महत्वता है। मिट्टी के उपाय, मिट्टी की वस्तु का दान, जल के स्वरूप में दान हो या अपने आप में प्याऊ खुदवाना, किसी मंदिर में, किसी जलाशय इत्यादि के पास मटके इत्यादि का प्रबंध करना बहुत लाभ देता है। तो इन उपायों में से किसी भी एक उपाय को चुनकर आप कर सकते हैं। साथ ही शुक्रवार का दिन माता लक्ष्मी को समर्पित है, गुरुवार का दिन मेरे श्री हरि विष्णु को समर्पित है। इस दिन अगर किसी भी राधा कृष्णा मंदिर में या महादेव के मंदिर में या आप अपने घर के ही मंदिर में माता लक्ष्मी का स्मरण करते हुए, महादेव की बहन जानी जाती हैं माता लक्ष्मी, ऐसे में उनका स्मरण करते हुए लाल बत्ती का, अर्थात जो कलावा आता है ना, उस कलावे का एक लंबी बत्ती का दीपक घी के स्वरूप में डालकर आप सभी को जरूर से प्रज्वलित करना है। यह उपाय बहुत सरल माना जाता है, कुछ भी नहीं करना होता। शुक्रवार की धातु लाल रंग की है, घर के मंदिर में माँ देवी लक्ष्मी का स्मरण करना है और दीपक लगा देना है। साथ ही गुरुजी कहते हैं आप सभी को घर के दरवाजे पर धन लक्ष्मी के आगमन के लिए कमल गट्टा, जो कि बहुत अधिक लक्ष्मी मैया को प्रसन्न करता है, वह डालकर कोशिश करनी है कि घर के दरवाजे पर आप दीप लगा सके। लाभ होगा, कामना सिद्ध होगी। हर हर महादेव, Shree Shivay नमस्तुभ्यम।